UP के Mathura के फरह क्षेत्र में गांव चुरमुरा के पास स्थित 17 नवंबर 2018 को हाथी संरक्षण केंद्र में देश का पहला हाथी अस्पताल खोला गया था। यहां प्राकृतिक माहौल में अत्याधुनिक तरीके से बीमार हाथियों का उपचार किया जाता है। देश के तमाम हिस्सों से रेस्क्यू कर लाए गए हाथियों को यहाँ रखा गया है। हाथी अस्पताल का पूरा एरिया 25 एकड़ में फैला हुआ है और इस हाथी अस्पताल को सफलता के साथ संचालित होते हुए पांच साल पूरे हो गए हैं।
हाथियों की दुर्दशा को खत्म करने के लिए साल 2018 में उत्तर प्रदेश के Mathura में हाथियों का अस्पताल वन्यजीव एसओएस हाथी अस्पताल शुरू किया गया था। देश में हाथियों का ये पहला अस्पताल Mathura के हाथी संरक्षण और देखभाल केंद्र में बनाया गया था। इस अस्पताल में अभी 32 हाथियों का इलाज चल रहा है और उन्हें पौष्टिक खाना दिया जा रहा है।
हमने सेंटर हाथी का इलाज और सेंटर 2010 में शुरू किया था। तो इंडिया में ऐसे रोड में घूमने वाला हाथी, भीख मांगने वाला हाथी बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रहा था। तो कभी-कभी हाथी को ट्रीट करने के लिए एक स्पेशलाइज्ड जगह चाहिए। तो हमारा को फाउंडर्स और बहुत लोग फाउंडर्स, बोर्ड मेंबर्स और हमारा जो डोनर्स है, सपोर्टर्स है, सब लोग मिलके सोचा एक हॉस्पिटल, स्पेशलाइज्ड हॉस्पिटल बनना ज़रूरी है।
इस अस्पताल में digital x ray machine, dental x ray machine, photo biomodulation therapy unit और अल्ट्रासोनोग्राफी जैसे अत्याधुनिक उपकरण हैं। इसके अलावा हाथियों के इलाज और उनके दर्द को कम करने के लिए यहाँ एक हाइड्रोथेरेपी पूल भी बनाया गया है। इसके अलावा भी हाथियों के इलाज के लिए यहाँ कई तरह के उपकरण हैं।
ये जो हाथी आप देख रहे हैं, इसका नाम जिंजर है। तो ये करीब पचास साल की बूढ़ी है, हथनी है। तो ये इसको अर्थराइटिस, क्रॉनिक अर्थराइटिस से प्रॉब्लम है। तो लेजर थेरेपी से क्या होता है कि ये हम अर्थराइटिस का क्या होता है कि डिजनरेशन हो रहा है, तो उसकी बोन को रिजनरेट नहीं कर सकते, लेकिन लेजर से उसके पेन को रिलीव कर सकते हैं। और ओलर ओरल मेडिकेशन भी सप्लीमेंट चलता है।
हाथियों के संरक्षण को बढ़ावा देने के लिए अस्पताल में पशु चिकित्सकों, केयर टेकर्स और बायोलॉजिस्ट के लिए एक ऑब्जर्वेशन डेक भी है, जो उन्हें हाथियों की चिकित्सकीय देखभाल से रूबरू होने की सुविधा देती है।